Hello everyone, I am Magendra Singh from SAG Infotech. आज मैं आपको हमारे डेस्कटॉप पेरोल में TDS फीचर के बारे में बताऊंगा। ये TDS फीचर आपको पेरोल से रिलेटेड TDS टास्क को कंप्लीट करने में मदद करेगा। इसे करने के लिए आपको सबसे पहले सॉफ्टवेयर में कंपनी क्रिएट करनी होगी। कंपनी के बाद उस कंपनी रिलेटेड मास्टर इन्फॉर्मेशन जैसे कि एम्प्लॉय सैलरी सारी इन्फॉर्मेशन फिल करनी होगी। इसके बाद आप TDS ऑप्शन का यूज़ ले सकते हो। जैसे ही TDS ऑप्शंस पे आएंगे आपको TDS रिलेटेड सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे, इंपोर्ट, एक्सपोर्ट, रेंट रिलेटेड सारे ऑप्शंस। सबसे पहले अगर आपको अब TDS में काम करना है, TDS चालान प्रिपेयर करना है, तो आप TDS चालान पे क्लिक करें। यहाँ पे क्लिक करने के बाद हमने आपको ऐड का ऑप्शन दिया है, जहाँ पे आपको सॉफ्टवेयर पे अगर आपने पहले TDS रिलेटेड इन्फॉर्मेशन डाली हुई है तो आप सॉफ्टवेयर सॉफ्टवेयर आपको पूछेगा do you want to view the TDS summary as per एम्प्लॉय सैलरी detail. तो जो भी TDS डिटेल उसकी एम्प्लॉय की सैलरी डिटेल रहेगी TDS की, वो आपको सॉफ्टवेयर दिखा देता है। आप उसे चेक कर लें किस मंथ की है, किस क्वार्टर की है, वो डिटेल्स को डाल के अब आप यहाँ पर TDS रिलेटेड इन्फॉर्मेशन डाल सकते हो। आपका TDS जो चालान है वो सेलेक्टेड है, TDS payable by tax payer, TDS का अमाउंट डालें, TDS सरचार्जेस या जो बेसिक अदर इन्फॉर्मेशन होती हैं वो यहाँ पे फिल करें, जैसे कि उसकी बैंक डिटेल, सारी इन्फॉर्मेशन। जब ये TDS के सारी इन्फॉर्मेशन आप यहाँ पे फिल कर देंगे, फिल करने के बाद आपको डिपॉजिट डेट डालनी होगी, ये मैंडेटरी पार्ट है। डालने के बाद आप यहाँ पे अपडेट करेंगे। जैसे अपडेट करेंगे तो ये आपको लिखा हुआ जो डिटेल्स आपने डाली है वो शो होने लगेगी। व्यू चालान लिस्ट पे अगर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हो कि जितने भी नंबर ऑफ़ चालान आपने निकाले हैं इस पर्टिकुलर ईयर में इस कंपनी के लिए, तो पर्टिकुलर ईयर्स के सारे चालान के लिस्ट आप व्हाट्सअप कर सकते हो, आप ईमेल कर सकते हो। अगर आप किसी को व्हाट्सअप करना है तो बस यहाँ पे व्हाट्सअप के ऑप्शन पे क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद आपको सॉफ्टवेयर यहाँ पे बता देगा कि जिस भी ईमेल आईडी पे भेजना है आप वो ईमेल आईडी डालें, जिस मोबाइल नंबर पे डालना है वो मोबाइल नंबर डालने के बाद आप यहाँ पे प्रोसीड करेंगे और इस तरीके से आप यहाँ पे व्यू कर सकते हो। अब चालान डिटेल्स डालने के बाद आप यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करोगे, जहाँ पे ऑटो प्रिपरेशन डिडक्टेड डिटेल्स, इस पे क्लिक करने के बाद वही है, सबसे पहले आपको ऑप्शन देगा यहाँ पे इंपोर्ट का। अगर आप चाहो तो अगर आपके पास कोई एक्सेल में डिटेल डली हुई है जो कि है वो डिटेल्स यहाँ पे इंपोर्ट कर सकते हो। लोड फ्रॉम 24 क्यू डिडक्टेड डिटेल्स भी यहाँ पे कर सकते हो। ऑटो फिल का ऑप्शन है, आप यहाँ पे अगर पहले डिटेल्स डाल सके तो ऑटो फिल कर लेंगे। आप यहाँ पे मंथली, क्वार्टरली किस अंडर सेक्शन के अकॉर्डिंगली यहाँ पे कैलकुलेट करना चाहते हैं वो क्लिक करेंगे। जैसे यहाँ पे करते हैं सॉफ्टवेयर आपको बता देगा यहाँ पे कि टैक्सेबल अमाउंट जो है वो सैलरी फील्ड किस कंडीशन पे, सैलरी अंडर सेक्शन जो होता है allowances plus bonus plus incentive पर है, या आपके अकॉर्डिंग जो है वो यहाँ पे सेट करना होता है कैलकुलेट TDS अमाउंट के लिए।
आप यहाँ पे जिस मंथ के लिए कैलकुलेट करना चाहते हो मंथ सेलेक्ट करोगे, किस क्वार्टर के लिए सेलेक्ट करना चाहते हो करेंगे, सेक्शन जिस भी सेक्शन के लिए है वो सेलेक्ट करेंगे एंड then यहाँ पे आप अपडेट कर दोगे। अगर आपको इंक्लूड निल TDS है तो वो सेलेक्ट करें एंड then आप यहाँ पे अपडेट पे क्लिक करें। अपडेट TDS अमाउंट के बाद जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करोगे सॉफ्टवेयर आपको यहाँ पे ऑप्शन देगा कि आप डिफ़ॉल्ट या एक्सेल किस फॉर्मेट में व्यू करना चाहते हो, आप उसे व्यू कर सकते हो। यहाँ पे मैंने आपको बताया ही था कि अगर आपको जो प्रीवियस ट्वेंटी फोर क्यू की डिटेल है वो अगर आप चाहो तो वहाँ से इस अकॉर्डिंग जैसे ये इंपोर्ट होके आई है एम्प्लॉय के चालान की डिटेल वो इंपोर्ट होके आ जाएगी। आपको क्लिक क्या करना है, बस अपडेट करना होता है, येस करना होता है एंड then आप सॉफ्टवेयर के थ्रू ही यहाँ पे रिपोर्ट निकाल सकते हो। TDS पे इसके बाद ऑप्शन आता है अब क्वार्टरली रिटर्न का। चालान बता दी, डायरेक्ट डिटेल डाल ली। अब आपको अगर उसको क्वार्टरली रिटर्न फाइल करना है तो आप किस क्वार्टर के लिए फाइल कर रहे हो वो क्वार्टर सेलेक्ट करो। सेलेक्ट करने के बाद आपको सॉफ्टवेयर ऑटोमेटिकली पाथ दे देगा जहाँ पे आपकी TDS फाइल बन के जाएगी। आपको करना क्या होता है, चालान इनपुट फाइल डाउनलोड करनी होती है। आप अगर चाहो ये पाथ बदलना तो अपने अकॉर्डिंगली ये पाथ भी बदल सकते हो। अब इसके बाद चालान इनपुट फाइल के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, डाउनलोड CSI file पे क्लिक कर कर आपने यहाँ पे टेन नंबर ऑटोमेटिकली उठ के आएगा। आप यहाँ पे अपनी चालान इनपुट फाइल डाउनलोड करें एंड then यहाँ पे फॉर्म twenty four A twenty seven A या ट्वेंटी फोर क्यू अगर जो आपने फाइल करना है वो सेलेक्ट करें। ई फाइल के बटन पे जैसे आप क्लिक करोगे तो आपका फॉर्म यहाँ से प्रिपेयर हो जाएगा। फॉर्म प्रिपेयर हो गया, अब आपका यहाँ से TDS रिलेटेड प्रोसेस भी हो सकती है। तो ये एक सिंपल प्रोसेस है जहाँ से आपका जो भी T D S related twenty four Q अगर फाइल करना चाहें तो आप इजीली पेरोल सॉफ्टवेयर से ही वो फाइल कर सकते हो। इसके बाद आपको यहाँ पर अब निकालना है अगर किसी के लिए सैलरी सर्टिफिकेट, तो आप यहाँ प्रोसीड पे क्लिक करोगे। यहाँ पे जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पे अब देखिए आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं। जो एम्प्लॉय आपका सिलेक्टेड है उसकी साइड में पूरी कंप्यूटेशन डिटेल दिख रही है। आप यहाँ पे कंप्यूटेशन डिटेल चेक कर सकते हो। एनुअल सैलरी सर्टिफिकेट निकालना चाहें तो वो निकाल सकते हो। फॉर्म सिक्सटीन सिक्सटीन ए निकालना चाहें तो वो निकाल सकते हो। यूजुअली अगर आपको फॉर्म सिक्सटीन निकालना होता है तो आप यहाँ पे सबसे पहले रिक्वेस्ट करनी होती है फॉर्म सिक्सटीन पार्टी की। रिक्वेस्ट करें, रिक्वेस्ट फाइल जब आपकी डाउनलोड हो जाएगी तो यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे फ़ाइल को और फॉर्म सिक्सटीन भी यहीं से निकाल सकते हैं। <coughs> अब यहाँ पे फॉर्म सिक्सटीन सिक्सटीन ए या जो भी TDS रिलेटेड जो आपके सर्टिफिकेट्स को निकालने के बाद जो भी जैसे आपने वहाँ पे फॉर्म सिक्सटीन ए की रिक्वेस्ट की थी, अगर वो डाउनलोड करना चाहें तो देखिए यहाँ पे आपकी फॉर्म सिक्सटीन सिक्सटीन की रिक्वेस्ट हो रही है। जस्टिफिकेशन रिपोर्ट की रिक्वेस्ट आपने जो करी थी वो कर सकते हो, रिक्वेस्ट करी तो डाउनलोड कर सकते हैं। ट्रेस लॉगिन भी यहीं से ही आपको मिलता है। अगर आपके पास यूज़र आईडी पासवर्ड है तो डायरेक्टली यहाँ से लॉगिन भी कर सकते हैं। यहाँ पे ऑनलाइन एक्टिविटी टेन लॉगिन भी है, आप यहीं से लॉगिन कर सकते हो। ये ऑथराइज पर्सन डिटेल्स है, लाइक जैसे कि अगर आपको यहाँ पे किसी भी जो कह लीजिए एम्प्लॉय है जिसका भी TDS रिलेटेड पार्ट कर रहे हैं उसकी TDS रिपोर्ट निकालनी है एम्प्लॉय वाइज है, मंथ वाइज है, एनुअल है, सेलेक्ट करें। सॉफ्टवेयर आपको पूरी TDS रिपोर्ट निकाल के देगा। अगर आपने सॉफ्टवेयर के थ्रू रिपोर्ट प्रिपेयर करी है तो उसमें आपको बता देगा उस एम्प्लॉय का नाम, उस पर्टिकुलर मंथ का कितना TDS डिडक्ट हुआ है, वो सारी इन्फॉर्मेशन आप यहीं से चेक कर सकते हो। तो ये थे TDS रिलेटेड ऑप्शंस। इसके अलावा अब हमने यहाँ पर आपको दे के रखा है अपलोड फैसिलिटी का भी ऑनलाइन एक्टिविटी। अब मान लीजिए कि अगर आपको ऑनलाइन अपलोड करना है TDS, जैसे रिक्वेस्ट करनी है फॉर्म 16 की, जस्टिफिकेशन रिपोर्ट की, या कोई भी कंसोलिडेटेड फॉर्म की, या 24 क्यू ही अपलोड करना है, आपको यहाँ पे क्लाइंट की डिटेल, ऑथराइज पर्सन डिटेल आ जाएगी। आपने जो रजिस्टर्ड इन्फॉर्मेशन है वो यहाँ पे डालें एंड यहीं से ही आप नीचे आप ऑप्शन देखें रजिस्टर द न्यू यूज़र की रिक्वेस्ट कर सकते हो या डायरेक्टली प्रोसीड पे क्लिक करके TDS फाइल अपलोड कर सकते हो। अब TDS फाइल अपलोड करने के अलावा यहाँ पे हमने आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस दे के रखे हैं, जिसमें कि आपको सिंपल सा ऑप्शन मैं आपको बता ही दिया है कि अगर आपने रिटर्न फाइल करना है TDS का ट्वेंटी फोर क्यू का वो। इसके अलावा आपको यहाँ पे अलाउंसेज रिपोर्ट आपको मिलती है, अलाउंसेज एग्जेम्प्टेड सेटअप सेट करने का अलाउंसेज रिपोर्ट निकाल सकते हो। यहाँ पे बेसिक सेटअप आपको मास्टर क्रिएट करते वक्त करना होगा, या मास्टर में हमने आपको ऑप्शन दे के रखा है। यहाँ पे आप मास्टर में जब सेट कर देंगे तो यहाँ पे अपने आप बना सकते हैं। हाउस रेंट अगर आपको है तो एक्सपोर्ट की शीट हमने यहाँ पे एक्सेल शीट दे के रखी है, आप एक्सपोर्ट करिए और जैसे आप उसे एक्सपोर्ट करोगे आप उसे आप डिटेल अपडेट करके इंपोर्ट कर सकते हैं। इन्वेस्टमेंट डिक्लेरेशन आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर सकते हैं। Pre information, pre request information जो है वो यहाँ पे इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर सकते हैं। इनकेस किसी भी कंपनी के एम्प्लॉय रिलेटेड TDS से जुड़े जो भी काम है वो सारा आपका हमारा पेरोल सॉफ्टवेयर से पूरा हो जाएगा। इसके अलावा भी अगर आपको TDS से जुड़ी या सॉफ्टवेयर से जुड़ी कोई और क्वेरीज होती है तो आप हमें कॉल करके पूछ सकते हैं। Thank you.